Hello friends, welcome to Saraswati classes. बात करते हैं स्टूडेंट KVS PRT 2020, जिसकी पोस्टें बहुत जल्दी अनाउंस होने वाली हैं। आपने एमएचआरडी का बयान देखा हो कि जल्दी एनवीएस और केवीएस में टीचरों की वैकेंसी के लिए। देखिए, बहुत स्टूडेंट कह रहे हैं कि वैकेंसी नहीं आएगी। देखिए, अगर वैकेंसी नहीं आएगी, जो स्कूल नए ओपन हुए हैं वहाँ बच्चों को पढ़ाने के लिए टीचर कहाँ से लाएंगे? तो देखिए, अभी तो मैं कह नहीं सकता कि वैकेंसी आएगी। जैसे ही लॉकडाउन खत्म होगा तो उसके तुरंत बाद आपको सिक्स मंथ के अंदर आपको केवीएस की वैकेंसी देखने को मिलेगी। इसी के साथ आपको यदि याद है तो हर दो सालों बाद केवीएस की वैकेंसी रिपीट होती है। तो देखिए, दो साल हो चुके हैं। हर साल केवीएस का एक पैटर्न है और पैटर्न क्या होता है कि सितंबर या अक्टूबर में पोस्ट आएगी और जनवरी के 10 जनवरी से लेकर 25 जनवरी के बीच में एग्जाम होंगे केवीएस के। तो उसका जो सब्जेक्ट कंसर्न का मैथ का टॉपिक है उसके सिलेबस के बारे में अपने चर्चा करेंगे कि क्या-क्या उसका सिलेबस रहेगा, आपको कहां-कहां से पढ़ना है और किस-किस लेवल तक पढ़ना है। इस पूरे वीडियो में अपने एक स्ट्रेटजी के साथ पूरे सिलेबस का क्या करेंगे, पोस्टमार्टम करेंगे, ताकि आपको पूरा का पूरा क्लियर हो जाए। आपको पहली बार 21 मंत्रों के साथ पूरा का पूरा एक, एक लेक्चर दिया जाएगा, जिसके कारण आप 20 में से आपके 18 नंबर गारंटी आपको देखने को मिलेंगे कि आपको कहां से पढ़ना है। तो स्टार्ट करते हैं लेक्चर हमारा। देखिए, जो कि जनरल मैथ्स का सब्जेक्ट कंसर्न सिलेबस है मैथ का, वो ये देखिए यूं है इस प्रकार। सबसे पहला टॉपिक है स्टूडेंट नंबर सिस्टम। देखिए, नंबर सिस्टम बहुत बड़ा है। इन्होंने एक बात तो स्पष्ट कर दी कि नंबर सिस्टम पूरा आएगा। अब नंबर सिस्टम के क्या-क्या एस्पेक्ट हैं, क्या कितने टॉपिक हैं, वो सारे के सारे अपने पढ़ेंगे। नंबर सिस्टम में सबसे पहले नंबर्स कितने होते हैं आपको ये देखिए यहाँ इन्होंने दे दिया एक, देखिए एक ये रहा लार्ज नंबर, कितने भी नंबर दे सकता है, एक से लेकर अरबों तक नंबर दे सकता है। आपने यदि सिक्स क्लास का पहला चैप्टर देखा होगा प्लेइंग विद नंबर, तो वो आपको पूरा का पूरा क्लियर करना है। उसके साथ नंबर सिस्टम में और क्या आएगा, डिविजिबल रूल आएंगे, यूनिट प्लेस आएगा, रिमाइंडर थ्योरम आएगी, डिजिट कहते हैं मल्टीप्ले, किसी भी नंबर को मल्टीप्लिकेशन करते हैं लास्ट में कितने जीरो आएंगे, प्राइम नंबर, कंपोजिट नंबर, ये सारे के सारे नंबर सिस्टम में एक बहुत बड़ा पार्ट पड़ता है नंबर सिस्टम का। उसके बाद नंबर सिस्टम तो पढ़ना है, लेकिन नंबर सिस्टम को उन्होंने और ज़्यादा डिस्क्राइब कर रखा है। एस्टिमेट ऑफ नंबर, देखिए एस्टिमेट ऑफ नंबर ये भी सिक्स क्लास का एक चैप्टर है एनसीईआरटी का, वहां से आपको पूर्णतः पता चल जाएगा क्या क्या एस्टिमेट ऑफ नंबर में पूछा जा सकता है। यदि आप तैयारी कर रहे हो KVS PRT की तो आप सिक्स क्लास के चैप्टर जरूर पढ़ के जाइए, लेकिन यहाँ भी आपको पूरे के पूरे करवाए जाएंगे और किस किस लेवल तक करवाए जाएंगे, ऐसा नहीं कि छठी का लेक्चर करवाया जाएगा, लेकिन इस टॉपिक के साथ जितने भी UP TET, C TET, H TET, R TET, जितने भी all over TET all India में पूछे गए उन सब के क्वेश्चन करवाए जाएंगे एक ही लेक्चर में। उसके बाद है place value and face value, ये भी कक्षा सिक्स का टॉपिक है, आपने स्थानीय मान और जातीय मान पढ़े होंगे। उसके बाद है यूज ऑफ सिंबल, फिर है word problems of number operation. देखिए यूज ऑफ सिंबल को जस्ट इसके साथ मिक्स किया हुआ है नंबर ऑपरेशन, जो कि सी टेट में भी एक टॉपिक है। यदि अपने ए स्टार बी देखते हैं, ए स्टार बी का मतलब है A square plus B square, उसी प्रकार ए डॉट बी का ऑपरेशन है A square minus B square. तो बताओ उनतीस पॉइंट फाइव, उनतीस पॉइंट पच्चीस गुना छब्बीस, इसका मीन क्या होगा? इस ऑपरेशन के तहत अपने को इसका मान बताना है कि ए स्टार बी की संक्रिया क्या है या ए डॉट बी का ऑपरेशन क्या है। नेक्स्ट है अपने पास कन्वर्जन ऑफ यूनिट्स और लेंथ एंड मास। देखिए एक ग्राम में या कह सकते हैं ग्राम में कितने या कितने किलोग्राम में कितने मीटर होते हैं, ए, या कह सकते हैं कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं। इस प्रकार की यूनिट डिजिट से अपने को रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये भी एक तरह से सिक्स और सेवन्थ में हाफ हाफ पोर्शन दिया हुआ है, आप वहां से तैयार कर सकते हैं और अपने यहाँ भी लेक्चर आपको दिखाए जाएंगे। उसके बाद है मल्टीप्लाई एंड फैक्टर। देखिए मल्टीप्लाई और फैक्टर एक तरह से अपने कह सकते हैं डिविजिबल रूल में आप सीखोगे तो आप मल्टीप्लाई और फैक्टर दोनों सीख जाओगे। फैक्टर भी एक, मैं आपको कह रहा हूँ जितने भी टॉपिक दिए हुए हैं स्टूडेंट, ये डायरेक्ट एनसीईआरटी के चैप्टर्स के नाम दिए गए हैं। कितनी अजीब बात है कि बच्चे केवीएस पीआरटी का तैयारी तो करते हैं लेकिन कभी भी सब्जेक्ट को या सिलेबस को पूरी तरह देखते नहीं हैं। और सबसे बड़ी बात है सिलेबस को इग्नोर करना। देखिए मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, मैंने बहुत बार एग्जाम्पल दिया है, इवन जो डे ट्रिपल एस भी है, कल मैंने सिलेबस डिस्कस किया था उसमें भी बताया था कि W equal to F into D होता है। एक बालक क्या करता है, सारा दिन दीवार, एक दीवार है उसको धक्का मारता है या वॉल को धक्का मारता है, लेकिन दीवार खिसकती नहीं है। लेकिन उसने तो स्टूडेंट पूरा का पूरा जोर लगाया, उसने फोर्स को हंड्रेड परसेंट लगाया, लेकिन दीवार में डिस्प्लेसमेंट यानी विस्थापन क्या हुआ, जीरो। यदि किसी भी नंबर को जीरो से मल्टीप्लाई करता हूं तो आंसर क्या आता है, जीरो। It means आपका वर्क क्या आया, जीरो। आपने सारा दिन पूरा डे होल डे आपने दीवार को धक्का दिया, लेकिन दीवार तो कहीं खिसकी नहीं। उसी प्रकार बच्चे डे बाय डे सारी रात पढ़ते हैं, लेकिन पढ़ते क्या हैं, एग्जाम ओरिएंटेड वो कभी पढ़ते ही नहीं, उनको हमेशा वही पढ़ाया जाता है। ऐसे बहुत से यूट्यूब के चैनल है जो फेमस हैं, लेकिन एग्जाम ओरिएंट कभी भी उन्होंने डिस्कस नहीं किया। तो उनसे हमेशा एक रिक्वेस्ट रहती है कि बच्चों को एग्जाम ओरिएंटेड बताया जाए। उसके बाद जस्ट एक टॉपिक है even and odd and prime and composite number. देखिए नेचुरल नंबर को आपने देखा होगा, नेचुरल नंबर को यदि अपने डिवाइड करते हैं तो किस में डिवाइड करते हैं student, prime number, composite number. Prime number को आगे अपने डिवाइड करते हैं इवन एंड ओड नंबर में। तो देखिए ये सारे के सारे it means आपको बेसिक से एक एक चीज कॉन्सेप्ट पूछा है। और prime number most important topic है, इवन एंड ओड के क्वेश्चन मैं कहता हूं लाजवाब क्वेश्चन पूछे गए हैं सी टेट, यूपी टेट में और रीट में। इवन एसएससी में हल्के फुल्के जो इवन ओड से क्वेश्चन पूछे हैं उनको भी अपने इंक्लूड करेंगे। नेक्स्ट है प्राइम फैक्टराइजेशन, ये भी एक तरह से सिक्स और सेवन्थ का क्वेश्चन है, आप वहां से इसको कर सकते हैं। नेक्स्ट है एचसीएफ और एलसीएम। देखिए ये तो क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जाता है, मैं कहता हूं हर बार उन्होंने एचसीएफ एलसीएम जो पुराने पेपर उठा के देख लेना, आपसे पूछा गया है। नेक्स्ट है रैशनल नंबर, जिसे आप परिमेय संख्या कहते हैं, ये भी बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, अगर अपने रैशनल नंबर को आगे डिवाइड करते हैं तो आपने देखा होगा रेकरिंग रैशनल नंबर, जिसके अंदर प्योर, आपने प्योर रेकरिंग डेसिमल फ्रैक्शन पढ़ा होगा, मिक्स पेंडेमिक डेसिमल फ्रैक्शन पढ़ा होगा, वो कितना इंपॉर्टेंट पार्ट है वो आप सीखेंगे। उसके बाद होल नंबर, देखिए एक तरह से नंबर को तो उसने पूरा डिवाइड ही कर दिया है। नंबर को डिवाइड किसमें करते हैं, natural number, whole number, integer, integer आगे किसमें, रैशनल नंबर, ये सारे के सारे दिए हुए हैं। सीइंग पेंट, सीइंग, ये क्या seeing patterns, identifying and formulating rules, एक तरह से जितने भी रूल बनते हैं क्वेश्चन बना दिया जाएगा कि सिक्स प्लस थ्री माइनस टू इस प्रकार का बड़ी सारी इक्वेशन होगी, उसको सोल्व करना है। नेक्स्ट है ये अपने कह सकते हैं सिंप्लीफिकेशन के बोर्ड मास के रूल के अकॉर्डिंग इनको क्या करना है, सोल्व करना है। नेक्स्ट है integer property of integer, eighth कक्षा का पहला चैप्टर है स्टूडेंट, पूरा का पूरा दिया हुआ है इसके अंदर। आगे है फ्रैक्शन, फ्रैक्शन देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और फ्रैक्शन में भी अपने को तीन ही फ्रैक्शन करनी है। एक तो डेसिमल फ्रैक्शन करनी है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उसके बाद अपने को क्या करनी है, कंपेयर फ्रैक्शन और कंटिन्यू फ्रैक्शन, इन तीनों फ्रैक्शन को करना है जिस पर हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट है रेशो एंड प्रोपोर्शन, ठीक है, एक तरह से ये अपने कह सकते हैं कि अर्थमेटिक मैथ का टॉपिक है। उसके बाद percentage, profit and loss, work and time, velocity and distance, simple and compound interest, binomials, ये क्वेश्चन नया बना हुआ है और बहुत अच्छा क्वेश्चन बना हुआ है। अगर बाइनोमियल्स अपने पास क्वेश्चन है, यदि आपने रिमाइंडर थ्योरम पढ़ी है, हूबहू एक जैसी है और क्वेश्चन हर साल पूछा जा रहा है। पॉलिनोमियल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, बेसिक ऑफ एल्जेब्रा हर बार क्वेश्चन पूछा गया है, लीनियर इक्वेशन, क्वाड्रेटिक इक्वेशन और वर्ल्ड रिलेटेड प्रॉब्लम। देखिए सारे के सारे चैप्टर स्टूडेंट आपको करवाए जाएंगे। इवन मैं पहले कह रहा हूं कि ओनली क्वेश्चन नहीं करवाएंगे, प्रीवियस ईयर्स में किसी भी स्टेट का टैट का क्वेश्चन उठा हुआ है वो सारे के सारे लाऊंगा। यदि पश्चिम बंगाल टैट में भी मैंने पेपर डाउनलोड किए हुए हैं, सारे के सारे आपको इवन एक ही प्लेटफॉर्म में मिलेंगे। ठीक है स्टूडेंट, इसकी एक तरह से KVS PRT math की तैयारी करने के लिए एक बहुत कह सकते हैं कि कम दामों में एक पेड ग्रुप चलाया गया है हमारे द्वारा। यदि आप उसमें जुड़ना चाहते हैं आप जुड़ सकते हैं और इसमें पूरा गाइडेंस किया जाएगा स्टूडेंट आपको सबसे कम दाम में। देखिए मेरे पास बहुत, हम डी ट्रिपल एस बी का ऑलरेडी मैथ पेड ग्रुप चला रहे हैं और केवीएस के लिए भी स्टार्ट किया हुआ है। देखिए बहुत ऐसे चैनल है जो आपसे कम से कम मैं बोलता हूँ कि तीन तीन चार चार पाँच पाँच हज़ार पाँच हज़ार से प्लस तो कोई अपना कोर्स बेचता नहीं, लेकिन वो आपको गारंटी नहीं देते कि क्वेश्चन आएगा नहीं। लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूं कि जो हम पढ़ाएंगे अगर उसमें से नहीं आता तो आप फीस वापस ले जाना। मैं आपको दावा करता हूं KVS PRT का जो सिलेबस है वो पूरा का पूरा आपको पॉइंट जो सिलेबस में दिया है वो करवाया जाएगा। इवन फालतू कोई भी टॉपिक नहीं करवाया जाएगा, बल्कि आपको ज़्यादा ही करवाया जाएगा, कम कभी नहीं करवाया जाएगा। अगर उसमें प्राइम दिया है फैक्टर तो प्राइम फैक्टर करवाया जाएगा, उसके जितने भी उस पर क्वेश्चन बनते हैं वो करवाए जाएंगे। और इसकी फीस है मात्र सौ रुपये पर मंथ। स्टूडेंट इसकी जो ड्यूरेशन है कोर्स की वो सिक्स से एट मंथ है, उससे मैं कहता हूँ आपका एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर करवाया जाएगा। उसके बाद यदि कोई डी ट्रिपल एस बी का मैंने सिलेबस डिस्कस किया था, उसकी फीस जो है वो है डेढ़ सौ रुपये पर मंथ। यदि कोई जुड़ना चाहता है तो जुड़ सकता है। केवीएस की हंड्रेड रुपये पर मंथ कोई बहुत बड़ी फीस नहीं है, लेकिन एग्जाम ओरिएंटेड करवाया जाएगा। यदि आपको लगता है कि कोर्स वेस्ट है तो अपने पैसे वापस लेके जा सकते हैं। देखिए, और सीटेट यदि कोई प्रिपरेशन करना चाहता है तो उसकी हंड्रेड रुपये फीस है। अब इसमें आपको दिया क्या जाएगा स्टूडेंट, फुल टॉपिक कवर, जितने टॉपिक है उनको कवर करवाया जाएगा। लगभग पैंतीस टॉपिक है, पैंतीस टॉपिक करवाए जाएंगे। प्रीवियस ईयर्स के जितने भी हंड्रेड क्वेश्चन है पीआरटी के, डी ट्रिपल एस बी के, उनके क्वेश्चनों को सोल्व करवाया जाएगा। पचास स्मॉल मॉक टेस्ट और बीस फुल मॉक टेस्ट होंगे। यदि आपने मेरे लेक्चर मॉक टेस्ट देखे हैं लास्ट ईयर दो हज़ार अठारह के, तो आप वहां जाके देख सकते हैं कि स्टूडेंट को कितना बेनिफिट हुआ था। वीक में टू लेक्चर, देखिए सबसे बड़ा वीक में टू लेक्चर होंगे और एक टेस्ट होगा। एक वीक में टू लेक्चर और एक टेस्ट, it means एक वीक में तीन लेक्चर हुए तो एक महीने में चार वीक होते हैं, तो बारह लेक्चर हुए और एक मेगा टेस्ट होगा। It means पूरे महीने में तेरह लेक्चर होंगे स्टूडेंट। बिल्कुल स्लोली एंड एग्जाम ओरिएंटेड करवाया जाएगा। अब बच्चे जुड़ना चाहते हैं, कहाँ जुड़ सकते हैं, ये मेरा नंबर है, तो इस नंबर पर स्टूडेंट आप मैसेज करके nine five two one eight five two triple zero पर आप मैसेज कीजिए और हमारे इस कोर्स से जुड़ सकते हैं, जिसका एक उद्देश्य है, यदि बच्चा कोई मिसगाइडेंस है तो आप हमारे यहाँ के जुड़ सकता है। बहुत ऐसे चैनल हैं जो मिसगाइड कर रहे हैं। तो आगे और सिलेबस देखते हैं स्टूडेंट।
नेक्स्ट है basic geometry ideas, line, line segment, एक तरह से रेखा, रेखा खंड और किरण, तीनों में क्या डिफरेंस है, इस पे क्वेश्चन बने हुए हैं बहुत सारा कि जो लाइन होती है उसके दोनों बिंदु अनलिमिटेड होते हैं, रे का एक पॉइंट लिमिट होता है, एक पॉइंट अनलिमिटेड की ओर जाता है, लाइन सेगमेंट के दोनों पॉइंट लिमिटेड होते हैं। ये सारा का सारा बयान किया हुआ है एनसीईआरटी में, आपको नोट्स के साथ प्रोवाइड कराया जाएगा। पीडीएफ बोथ लैंग्वेज में होगी, इंग्लिश और लेक्चर। उसके बाद है open and close figures, angle, vertex, arm, interior और एक्सटीरियर, मतलब जो बाह्य कोण होते हैं, आंतरिक कोण होते हैं, संपाती कोण होते हैं, वो सारे के सारे आपको करवाए जाएंगे। इस प्रकार से दो एक तरह से क्या कह सकते हैं, लाइनें, समांतर लाइनें एक रे काटती है, उस पर डिपेंड जितने क्वेश्चन बनते हैं वो सारे के सारे करवाए जाएंगे। ट्राइंगल, वर्टिक्स, साइड, एंगल्स, देखिए ट्राइंगल्स पर जितने भी क्वेश्चन बनते हैं, ट्राइंगल के समबाहु, इक्विलेंटर ट्राइंगल, या अपने कह सकते हैं विषमबाहु त्रिभुज और समबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज, सारे के सारे करवाए जाएंगे। उनके फॉर्मूले, उनके question long way, easy method दोनों से करवाए जाएंगे। साइड एंगल, उसके बाद diameter, arc, concept of parameter, data handling, ये क्या pictography, scaling in pictography and its interpretation, एक तरह से आपको डीआई के सारे क्वेश्चन करवाए जाएंगे यहाँ। डाटा हैंडलिंग, एक तरह से अपने को ग्राफ बनाया होगा, कितना शिक्षा हो रही है, कितना व्याप लग रहा है, सारे के सारे क्वेश्चन जो कि एट्थ का I think नौवां या दसवां लेक्चर है। नेक्स्ट है general understanding of parameter using regular shapes, shape of, ये तो एक तरह से सी टेट का टॉपिक उठाया उन्होंने। General understanding of parameter using regular shapes, shapes of different kinds with the same parameter. देखिए बहुत सारी शेप को कैसा चेंज करना है, उसके सममिति पॉइंट कितने होते हैं, उसका एरिया कितना होता है, इस सारे के एक डायग्राम बना के बताएगा कि इसका एरिया कितना है। नेक्स्ट है area of various regular geometric shapes, measuring areas of different shapes with the help of graph, graph के द्वारा अपने को एरिया निकालना है। ये सारे के सारे क्वेश्चन करवाए जाएंगे। नेक्स्ट है कॉन्सेप्ट ऑफ वॉल्यूम। देखिए थ्री डी यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है, एक तरह से ये टू डी चल रही थी, अब थ्री डी स्टार्ट हो चुकी है। थ्री डी मतलब जिसका वॉल्यूम ज्ञात कर सकते हैं अपने concept of volume, measurement of volume using a basic unit. देखिए अपने पास स्फीयर का अपने को यूनिट, स्फीयर मतलब गोला, उसके बाद सिलेंडर मतलब बेलन, घन, घनाभ, शंकु, ये सारों का अपने को वॉल्यूम निकालना होगा। देखिए क्यूब मिस घन, क्यूबिड मिस घनाभ, सिलेंडर मिस बेलन, वॉल्यूम एंड कैपेसिटी, उसकी धारिता क्षमता कि एक टंकी है पानी की, वो इतनी खाली है, उसको ऊपर छत लगाई जाती है तो उसका क्या वॉल्यूम बताइए। Measurement of capacity, surface area of cube, देखिए उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है अपने को, वो भी किसका, क्यूब, क्यूबॉइड और सिलेंडर, तीन ही पॉइंट का। देखिए बच्चे क्या करते हैं स्टूडेंट, पूरा का पूरा थ्री डी पढ़ लेते हैं, लेकिन थ्री डी पढ़ने की जरूरत ही नहीं बच्चा, जब उसने चीज़ें ही तीन दी है, क्यूब, क्यूबॉइड और सिलेंडर, आप फालतू क्यों पढ़ रहे हो बच्चा।
लोग प्रिज्म पढ़ लेते हैं, छिंदक पढ़ लेते हैं और इस पर अनाप शनाप पढ़ते हैं। अनाप शनाप तो पढ़ना ही नहीं है। और ये देखिए टू डी में उसने ट्राइंगल की बात की है ओनली। लोग तो मैं कहता हूँ पता नहीं क्या क्या इतना बेकार पढ़ते हैं, इतना ज़्यादा पढ़ लेते हैं या कम पढ़ लेते हैं, कभी भी बराबर का नहीं पढ़ते। देखिए एक सिलेक्टेड और अनसिलेक्टेड बच्चे के बीच में अंतर पता है क्या? सिलेक्टेड बच्चा हमेशा पहले सिलेबस को उठाता है और अनसिलेक्टेड बच्चा पेपर तक सिलेबस को नहीं उठाता है। और जब पेपर आता है तब भी उसे पता नहीं चलता, वो कहता है कि आउट ऑफ पेपर आया, मैं तो इतना पढ़ा हूँ, गवर्नमेंट ने मेरे साथ धोखा किया। लेकिन भाई तूने कभी सिलेबस देखा है क्या? तो सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको पढ़ाया जाएगा। यदि कोई बच्चा ऐड होना चाहता है तो nine five two one eight five two triple zero पर मैसेज कर सकता है। और अनदर बात, यदि आप फेसबुक यूज़ करते हो तो अमन नारंग आप मुझे फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पर भी अमन नारंग फॉलो कर सकते हो। जहाँ आपको जो भी सूचना चाहिए आपको तुरंत दी जाएगी। धन्यवाद।